नमस्कार, DV News की खास खबरों में आपका स्वागत है। पश्चिम बंगाल में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी के एक आरोप के बाद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस्तीफा देने तक की बात कह दी है। जी हां, सीएम ममता बनर्जी ने कहा है कि अगर ये बात साबित हो जाती है कि तृणमूल कांग्रेस का राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा चले जाने के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को उन्होंने फोन किया था तो वो अपना इस्तीफा तक दे देंगी। ममता बनर्जी ने ये भी कहा कि उनकी पार्टी का नाम ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस बना रहेगा। दरअसल शुभेंदु अधिकारी ने दावा किया था कि जब TMC का राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा निर्वाचन आयोग ने खत्म कर दिया था, तब ममता बनर्जी ने अमित शाह को फोन किया था और उनसे इस फैसले को रद्द कराने का आग्रह तक किया था। इस पर सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि सभी पार्टियों की राष्ट्रीय पार्टी की स्थिति की समीक्षा 10 साल बाद करने का नियम था। इसके हिसाब से अगली समीक्षा 2026 में होनी थी, लेकिन उन्होंने 2019 में ही ऐसा कर दिया। वहीं आपको बता दें कि निर्वाचन आयोग ने पिछले हफ्ते ही ममता बनर्जी की पार्टी TMC, शरद पवार की एनसीपी और सीपीआई का राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा खत्म कर दिया है। और भी खबरों को जानने के लिए बने रहें DV News के साथ।